दोस्तों नमस्कार, मैं हूं रुपेश देवांगन, Mohak Fashion चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने इस ब्लाउज के आप लोगों को सामने का फेस बनाने का तरीका बताया था दोस्तों, और इसमें हमें चेन लगाना जो कि बाकी था, मैंने बता नहीं पाया क्योंकि बहुत लंबा हो जाता है वीडियो। तो दोस्तों इसमें हम किस प्रकार से साइड में चेन लगाते हैं, देखो साइड में चेन लगाते वक्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और उसको कैसे लगाना चाहिए, बहुत सारे तरीके होते हैं। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहली बात तो यह है, इसको मैं पलट रहा हूँ। यहाँ पर मैं अस्तर दूसरा रंग का आपको सिर्फ दिखाने के लिए बनाया हूँ कि ये किसी कस्टमर का ब्लाउज नहीं है, आपको सो मतलब दिखाने के लिए इसको किया हूँ। तो अस्तर मैंने दूसरा नहीं था तो दूसरा लगा लिया है। यहाँ पर मुख्य चीज है यहाँ पर चैन वाली बनाने की, है ना। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा जो कमर है, कमर जैसे हमें यहाँ पर जितना भी लेना है, जो भी हमें फिटिंग करते हैं, तो एक हिस्सा को तो हम पैक रखते हैं, एक हिस्सा को जितना जैसे फिटिंग करते हैं उसी प्रकार से फिटिंग करना है। दूसरी तरफ इस प्रकार से पैक कर सकते हैं इसको। अब देखिए दूसरी तरफ का आप जो हिस्सा है उसको आप नाप लें और जितना उसको दबाना है, है ना, उस हिसाब से इस प्रकार से रखें। जरा ध्यान से देखिएगा, मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ जिससे आपको बिल्कुल चेन सही तरीके से लगेगा, फिटिंग मतलब मिस्टेक नहीं आएगी, है ना। और कई तरीके होते हैं। तो जैसे हम यहाँ पर दबा रहे हैं, जो दबाव है इस पर इस प्रकार से हम निशान लगाएंगे और उसको बिल्कुल कच्चा सिलाई, यहाँ पर हम कच्चा सिलाई इस्तेमाल करेंगे। बड़ी टाका से कच्चा सिलाई किया जाता है, देखिए यहाँ पर, ताकि इसको खोलते बने। ये देखिए बहुत बड़ी टाके से उसको सिलाई लगा दिया हूँ, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से जैसे ही हमारे पास आस्तीन शुरू होता है, उससे थोड़ा सा आधा इंच नीचे से, उसको आधा इंच नीचे से हम उसको जमा लेंगे। यहाँ पर मतलब जमाने का मतलब ऐसा, उसको उसको बांध लेंगे, ठीक है। बांधने के बाद हम इसको आस्तीन को पूरा कर लेंगे। जितना भी आपको आस्तीन रखना है आप उतना रख लीजिए। देखिए यहाँ पर इसको इस प्रकार से काट लीजिए। आपको बताता हूँ, कभी भी चेन वाले को ज्यादा सिलाई लगाने की जरूरत मतलब ज्यादा मत लगाइए, अगर क्योंकि इसे एडजस्ट करने के लिए जब हमें खोलना पड़ेगा तो काफी सारी इसमें सिलाई को खोलना पड़ जाएगा, है ना। इस वजह से हम क्या करेंगे, बहुत कम सिलाई। देखिए इस प्रकार से जब हमने सिलाई लगा लिया है, अब देखिए इसके बाद इसको किस प्रकार से, हाँ यहाँ पर मैंने ये फुट को बदल दिया है, थोड़ा सा सूट नहीं कर पाया। अब यहाँ पर देखिए सिंगल, ये एक फुट है जो सिंगल टांग वाली, मतलब दोनों तरफ से नहीं है। इससे क्या है, जो चेन लगाते हैं बहुत बारीकी से लगता है, अच्छे से लगता है ये। अब देखिए इसको किस प्रकार से लगाना है। देखिए यहाँ पर ये जो है इस प्रकार से, क्योंकि सामने इसको रहना चाहिए तो एक तरफ से हम शुरू करेंगे। देखिए इसका जो सिलाई है दोस्तों, ये जो सिलाई है, ये जो सिलाई का जो लाइनिंग है, इस पर इस प्रकार से रखेंगे, इसका जो सेंटर है उसको, है ना। अब उसके बाद हम इसमें देखिए इसको, इसमें सिंगल फुट होने की वजह से ये उतरेगी नहीं, चढ़ेगी नहीं, मतलब इसमें। और इसको आप इसको लगाते जाइए, सिलाई करते जाइए इस तरीके से एक बराबर से। इससे क्या है, बहुत सफाई के साथ लगती है।
ये देखिए इस प्रकार से आप इसको लगाते जाइए। आखिरी में आने के बाद इसको अच्छे से बांध ले दोस्तों, इसे इसको इसको निकाल लें, है ना। ये देखिए इस प्रकार से इसको निकाल लें। तो एक तरफ का हमारा देखिए चेन यहाँ पर फिट हो गया है। देखिए इस प्रकार से चेन फिट हो गया है। अब इसको क्या करेंगे, दूसरी तरफ लगाने के लिए पहले इसको चेन को पैक बंद करेंगे, ठीक है। बंद करने के बाद इसको आप इस प्रकार से रखें और फिर इसको अच्छे से खींच लें नीचे का हिस्सा, और इस पे भी हमें सिलाई लगाना है। ये अब इसके बाद क्या करें, आप इसको एक्स्ट्रा जो मटेरियल है यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊपर तक ना रखें, यहाँ तक इसको आप काट लीजिए ऐसे। देखिए इसको ज़्यादा ऊपर तक ना रखें, अन्यथा ये अंडर आर्म में चुभने का डर रहेगा, ठीक है। ये ऐसे हो गया, इसको पूरे तरीके से काट लीजिए दोस्तों। इसके बाद इस फुट का काम खत्म हो गया है, फुट को निकाल लीजिए, है ना। ऐसे लगा सकते हैं, उसमें पूरा कंप्लीट कर सकते हो, लेकिन क्या है इसमें फुट में, इस फुट में पकड़ नहीं आती ठीक से। अब इसके बाद हम इसको सीधा कर सकते हैं, सीधा कर लीजिए क्योंकि इससे सिलाई लगाने में आसानी होगी। देखिए ये देखिए दोस्तों, अगर आप देखेंगे तो ये हमारा चैन इस प्रकार से लग गया है, है ना। इस प्रकार से चैन लग गया है। चाहे तो इसकी सिलाई आप खोल लीजिए, है ना। यहाँ पर इसकी सिलाई को खोल लीजिए पूरा, क्योंकि जो सिलाई का हमने जो लगाया था कच्चा, उसका मुख्य वजह ये था कि ये बिल्कुल सही तरीके से फिट हो, है ना, सफाई के साथ। अन्यथा अगर ऐसा नहीं लगाते तो उसमें वो फिनिशिंग नहीं आती। ये देखिए दोस्तों, इसको हमने पूरा खोल लिया है। आप देख सकते हैं कितनी सफाई के साथ लगी हुई है। यहाँ पर अब इसको हमें पैक करना है ना, ऐसा तो खुला रखेंगे नहीं, तो इसको खुला नहीं रखेंगे तो क्या करेंगे, इसको पैक करने का तरीका आपको बता रहा हूँ। आप किसी भी तरफ से, एक तरफ से शुरू करिए। यहाँ पर देखिए इस प्रकार से इसको मोड़िए ऐसे, ये देखिए ऐसे। इसे मोड़ने से क्या होगा, ये आप आपका इधर से लीजिए बहुत सुंदर तरह से, देखिए इस प्रकार से रखिए, ये देखिए। और आप इसको सीधे तरफ से सीधे तरफ से आप इसको इस प्रकार से सीलना स्टार्ट कर दें। ये ध्यान रखें कि आपको चैन नजर नहीं आना चाहिए बाहर से। देखिए इसको घुमा लें। इसके बाद अब इसको चाहे तो और पैक कर सकते हैं ऐसे। ये देखिए इसको देखिए इस प्रकार से रखें और पूरा इसको पैक करके ही सिलाई करें।
ये देखिए, आप देख सकते हैं दोस्तों चेन इस प्रकार से इसमें लग गई है। इसमें हमने कम सिलाई का उपयोग किया है। क्या है, इसको इधर से मोड़ेंगे उधर से मोड़ेंगे तो क्या है आपको एडजस्ट करने में तकलीफ होगी, है ना। पहले तो आप, क्योंकि ब्लाउज के काम में कड़ा ढीला होने का चांस बना रहता है और ऐसे में जब इसको चेन का मतलब चेंज करना पड़े, ढीला करना पड़े तो मुश्किल हो जाती है और उसका चेन भी जल्दी से बदलते नहीं बनता। तो आप देख सकते हैं इसमें कितनी खूबसूरती के साथ हमने ये चेन फिट कर लिया है। देख सकते हैं आप, देखो इस प्रकार से इसका चेन फिट होता है। तो दोस्तों इसी प्रकार से कुछ बेहतरीन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।